आज की कहानी है वारानसी के सत्यप्रकाश मालवी की जो खुद देख नहीं सकते लेकिन अपनी मेहनत के दम पर दूसरों की जिंदगी में रौशनी विखेर रहे हैं सत्यप्रकाश होममेड मसाले का बिसनस कर रहे हैं इसके साथ ही इसकी ऑफलाइन और ऑनलाइन मारकिटिंग भी कर रहे हैं मास्टर्स की पढ़ाई करने के बाद अब उनकी पिएचडी जारी है सत्यप्रकाश ने पढ़ाई के दौरान ही बिसनस करने का मन बनाया वो कुछ ऐसा करना चाहते थे जिससे वो जादा से जादा लोगों तक अपना काम पहुचा सके अलग-अलग आइडिया पर रिसर्च करने के बाद साल 2021 में उन्होंने मसाले के बिस्निस का प्लान फाइनल किया क्योंकि ये मसाले हर घर की जुरुत हैं करीब धाई लाक रुपए की लागत से कुछ मशीने खरी दी और स्थानी महिलाओं के साथ मिलकर अपने काम की शिरुवात की बढ़िया रस्पॉंस मिलने के बाद उन्होंने सोशल मीडिया के जरिये मार्केटिंग की जिसके बाद सत्यप्रकाश को मेले और एक्जिबीशन में बुलाने लगे जिससे उन्हें काम को बढ़ाने में काफी मदद मिली अभी सत्यप्रकाश एक दरदन से जादा मसालों का बिसनस कर रहे हैं इसे वो सालाना तीन से चार लाकी कमाई भी कर रहे हैं इतना ही नहीं उन्होंने दस से जादा महिलाओं और दिव्यांगों को प्रोजगार से जोड़ा है और भी ऐसी positive stories के लिए जोड़े रहें दानिक भासकर आपके साथ क्योंकि सच करीब से दिखता है